हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Shweta. Welcome to my channel Shweta's kitchen and lifestyle. आज मैं एक बहुत ही अलग यूनिक केक की रेसिपी लेकर आई हूँ। तरीके का फीलिंग मैंने यूज किया है इस केक में। तो चलिए बनाते हैं और देखते हैं मैंने ये किन के लिए बनाया है।
मैंने हाफ़ कप से थोड़ा सा ज़्यादा व्हिपिंग क्रीम लिया है, जिसे मैं व्हिप्ड कर लूँगी। दोस्तों, इस वीडियो में बहुत सारी चीज़ें मैंने बताई है और ये कंप्लीट तभी होगा जब आप उस प्रोसेस को पूरा देखेंगे। इस वीडियो में मैंने जिस फीलिंग के बारे में बात की है, केक के अंदर मैं फीलिंग बनाऊंगी, वो बहुत ही डिफरेंट है और उसको दो तीन प्रोसेस में करने से इसका टेस्ट सुपर डुपर आता है। तो आप इस प्रोसेस को ज़रूर पूरा देखें। मैंने क्रीम व्हिप्ड कर लिया है और मैं अब केक के लेयर को काट लूँगी। आप देख सकते हैं कितना परफेक्ट केक बना है, स्पंज बहुत ही अच्छा बनता है ये। ऊपरी लेयर को थोड़ा सा हटा दिया है मैंने और उसके बाद मैं इसे तीन लेयर में काट लूँगी। आज मैं अपनी फ्रेंड को अलग यूनिक तरीके का केक बनाकर सरप्राइज़ देने वाली हूँ। उनका बर्थडे है। वो हैं तो काफ़ी बड़ी मुझसे और वो दोस्त की तरह और सिस्टर की तरह हमेशा मुझे सपोर्ट करती हैं। अमूल फ्रेश क्रीम का यूज़ करना है, इसलिए मैं यहाँ 50 ग्राम के करीब अमूल फ्रेश क्रीम ले रही हूँ। इस फीलिंग का अमूल फ्रेश क्रीम ही मेन इंग्रेडिएंट्स है, लेकिन इसके साथ साथ और क्या इसमें मिक्स किया है आप देखेंगे आगे। बारीक दाने वाले मोतीचूर के जो लड्डू होते हैं उससे मैंने एक ले लिया है और इस तरीके से उसके टुकड़े कर देने हैं हमें और अमूल फ्रेश क्रीम में डालकर और अच्छी तरीके से इसे मिक्स करना है। यहाँ पे मैंने एक लड्डू लिया है, आप चाहें तो क्रीम की मात्रा और लड्डू की मात्रा बढ़ा भी सकते हैं थोड़ा। मैं एक केजी का केक बना रही हूँ। मिक्स करने के बाद मैंने इसे 30 सेकेंड के लिए माइक्रोवेव कर लिया है। अमूल फ्रेश क्रीम और बूंदी में मैं यहाँ पे milk compound बारीक कटा हुआ 100 ग्राम डाल रही हूँ। ये फीलिंग कम या ज़्यादा आप अपने स्वाद के अनुसार बना सकते हैं। मैं यहाँ इतना मेज़रमेंट आपको बता रही हूँ, लेकिन milk compound और थोड़ा सा क्रीम और थोड़ा सा लड्डू और आप ऐड कर सकते हैं स्वाद के अनुसार। मैं इतना फीलिंग सफिशिएंट समझती हूँ एक केजी केक के लिए। हमारी फीलिंग तो तैयार है, लेकिन थोड़ा अधूरा बना है अभी। अभी इसे पूरा करने के लिए यहाँ पे मैंने वाइट कंपाउंड लिया है और साथ ही मैंने उसमें थोड़ा सा अमूल फ्रेश क्रीम डालकर उसे भी मेल्ट कर लिया है अच्छी तरीके से।
यहाँ पे मैंने फ़र्स्ट लेयर डाल दिया है केक का और उसके ऊपर मैं यहाँ पे मिल्क डाल रही हूँ और मिल्क में मैंने कोई भी चीनी ऐड नहीं की है, ये प्लेन है। और उसके ऊपर मैं ये फिलिंग डाल रही हूँ जो मैंने फिलिंग बनाई थी। इस फिलिंग को अच्छी तरीके से चारों तरफ़ फैला देंगे। अगर आपके चॉकलेट के टुकड़े थोड़े मोड़े रह जाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आप आसानी से फिलिंग में उसे यूज करें। वाइट कंपाउंड भी जो मैंने लिया था उसमें थोड़ा सा और मैंने अमूल फ्रेश क्रीम डालकर इसे पतला कर लिया था और इस तरीके से फिलिंग के ऊपर इसे डालना बहुत ही ज़रूरी है टेस्ट के लिए। वाइट कंपाउंड गनाश जो मैंने बनाया था उसको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, क्योंकि वो इस रेसिपी की जान है और इस रेसिपी के टेस्ट को बहुत ही बढ़ा देता है। सेकेंड लेयर को भी मैंने मिल्क से सोक कर लिया और बचा हुआ सारा फिलिंग मैंने इस पर डाल दिया है। फीलिंग और भी डाल सकते हैं, ये आपके टेस्ट के ऊपर है, लेकिन ये वाइट कंपाउंड इस तरीके से डालना बहुत ज़रूरी है, ये टेस्ट को बहुत बढ़ाएगा। वाइट कंपाउंड गनाश मैंने डाल दिया। अब मैं लास्ट लेयर इसके ऊपर डाल दूंगी और इसे भी मिल्क से सोक कर लूँगी। क्रम कोट करने के लिए मैंने यहाँ पे व्हिपिंग क्रीम का यूज किया है और इसमें अभी कुछ नहीं मिक्स किया है। क्रम कोट करने के बाद मैं इसे फ्रिज में रख दूंगी आधे घंटे के लिए ताकि ये अच्छी तरीके से सेट हो जाए। ये तो मैं अपनी फ्रेंड के लिए बना रही हूँ, लेकिन आप अगर इस तरीके का केक बनाएंगे तो उसकी प्राइस क्या रखेंगे वो भी मैं इस वीडियो में बताऊंगी। यहाँ पे मैंने 150 ग्राम के करीब milk compound ले लिया है और छोटे-छोटे टुकड़ों में उसे काट लिया है। अभी मैं एक पार्ट अमूल फ्रेश क्रीम और टू पार्ट मैं milk compound का कर रही हूँ, क्योंकि हमें इसे क्रीम में मिक्स करना है। इसको अच्छी तरीके से मैं मिक्स कर लूँगी और मिक्स करने के बाद इसे मैं एक छन्नी से छान लूँगी, क्योंकि थोड़ा मोड़ा लम्स इसमें रह जाता है चॉकलेट का इस तरीके से। तो ये आपके आइसिंग करने में भी दिक्कत लाएगा और साथ ही आप इसे पोर करेंगे तो भी इससे दिक्कत होगी। मैं इसे व्हिप्ड क्रीम में टू टेबल स्पून के बराबर डाल दूंगी और उसे मिक्स कर लूँगी। फ्रेंड्स, इस केक को एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी केक बनेगा। और इस केक के लिए आप कभी भी हाफ केजी का ऑर्डर ना लें, बहुत ही मुश्किल होगी आपको इसको हाफ केजी में बनाने में। हाफ केजी के केक बनाने के लिए आपको मेहनत तो उतना ही पड़ेगा, लेकिन बनाना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि ये गनाश भी इसमें हैवी होगा, मोतीचूर का लड्डू भी डालेंगे तो वो भी हैवी हो जाएगा। तो इसके कारण आपका केक हाफ के जी से बहुत ज़्यादा बन जाएगा। तो इस बात का ध्यान रखते हुए आप वन के जी का ही इसका ऑर्डर लें।
क्रम कोट करने के बाद आधे घंटे के लिए मैंने इसे फ्रिज में रख दिया था। अब मैं इसकी फाइनल आइसिंग कर रही हूँ। क्रीम काफ़ी स्मूथ है, आप देख सकते हैं। अगर आपको इस तरीके की व्हिपिंग क्रीम की रेसिपी चाहिए तो आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। उसमें मैंने बहुत सारे सवालों के जवाब दिए हैं ताकि आप लोगों की व्हिपिंग क्रीम परफेक्ट बने। दोस्तों, मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो आप मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही साथ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। अब मैं साइड से इसे कॉम्ब कर ले रही हूँ इस तरीके से। आप चाहें तो इसे प्लेन भी रख सकते हैं, लेकिन इसके ऊपर मैं चॉकलेट पोर करूँगी तो ये साइड से बहुत ही खूबसूरत लगेगा। आइसिंग हमारी हो चुकी है, मैंने इसे का फाइनल कर दिया है। अभी इसके ऊपर मैं चॉकलेट पोर करने वाली हूँ। क्रीम में डालने के बाद जो बचा था गनाश, उसी में मैंने और अमूल फ्रेश क्रीम डाल दिया है और इस तरीके की कंसिस्टेंसी में ले आई हूँ। चॉकलेट डालने से पहले इस तरीके से मैंने 15 मिनट के लिए फ्रिज में केक को रख दिया था ताकि सेट हो जाए अच्छी तरीके से। अब मैं milk compound गनाश को अच्छी तरीके से चारों तरफ इसके डाल दूंगी ताकि ये पूरी तरीके से कवर हो जाए चॉकलेट से। ये देखिए, पूरी तरीके से मैंने इस तरीके से कवर कर लिया है। अब मैं इसे थोड़ा-थोड़ा टैप करूंगी ताकि ये कहीं से भी खाली ना दिखे, पूरी तरीके से ढक जाए। फीलिंग करते समय जो वाइट कंपाउंड हमारा बच गया था उसी को मैंने पाइपिंग बैग में डाल दिया है और इस तरीके से मैंने डॉट डाल दिया है केक के ऊपर। और उसी वाइट कंपाउंड में मैंने येलो कलर डाला और ये येलो कलर के भी डॉट मैंने बना दिए हैं। ये बहुत ही सुंदर डिज़ाइन बनता है दोस्तों, आप भी कभी इसे ट्राई ज़रूर करें। इस तरीके से वाइट और येलो का मैंने डॉट डाल दिया है। अब टूथपिक की सहायता से मैं इसे इस तरीके से एक बार कर लूँगी। आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत डिज़ाइन तुरंत में ही बन गया। अब इस प्रोसेस के बाद फटाफट हमें गनाश को नीचे से हटा लेना है और केक को फ्रिज में सेट होने के लिए रख देना है। 20 मिनट के लिए मैंने केक को सेट कर लिया है और यहाँ पे मैंने तीन लड्डू को 30 सेकेंड के लिए माइक्रोवेव किया है ताकि इसके दाने थोड़ा अलग-अलग हो जाएं। और इसे मैं इस तरीके से लगा दूंगी साइड साइड से।
मैंने केक को 20 मिनट के लिए सेट होने के लिए इसलिए छोड़ा था कि अगर मैं सेट होने के लिए नहीं छोड़ती तो ये येलो और वाइट का डिज़ाइन जो है वो भी थोड़ा सा मेल्ट होते हुए नीचे की तरफ़ आने लगता। तो फटाफट ऐसा डिज़ाइन अगर आप कोई बनाते हैं तो बनाने के बाद तुरंत आप उसे फ्रिज में रखें। केक के बीच में मुझे टॉपर एक रखना है तो मैं हार्ट शेप का टॉपर रखने वाली हूँ, जिसके लिए मैंने वाइट कंपाउंड को मेल्ट कर लिया है। और ये मैं होममेड चॉकलेट का कलर ले रही हूँ, जो कि मैं इसमें डाल दूँगी। ये मेरा होममेड चॉकलेट कलर है और इसको डालने के बाद आप देखेंगे कि वाइट कंपाउंड बिल्कुल ख़राब नहीं हुआ। और इसको डालने के बाद आप अगर चाहें तो चॉकलेट को दोबारा तिबारा अगर गर्म भी करेंगे तो उस पर कोई इफ़ेक्ट नहीं आएगा। कलर को थोड़ा और डार्क करूँगी और उसी कलर में ले आऊँगी जिस तरीके का मैंने डॉट दिया था उसी कलर का इस चॉकलेट को बना दूँगी।
इस एक केजी केक के लिए आप आराम से बारह सौ रुपये ले सकते हैं।
मैंने यहाँ हार्ट शेप लिया है, जिसके लिए मैंने चॉकलेट को इस तरीके से चारों तरफ़ लगाकर और फैला दिया है। इसे मैं पाँच मिनट के लिए लगाने के बाद फ्रिज में रख दूँगी और फिर उसके बाद एक लेयर और लगाऊँगी। इसे मैं उल्टा करके रखूँगी एक मिनट के लिए, उसके बाद फिर से इसे सीधा करके फ्रिज में रख दूँगी चार से पाँच मिनट के लिए। एक लेयर मैंने चॉकलेट लगा दिया है अच्छी तरीके से। अब मैं इसे उल्टा कर दूँगी एक मिनट के लिए, फिर सीधा करके मैंने फ्रिज में इसे पाँच मिनट के लिए छोड़ दिया था। दूसरा लेयर भी मैं इस तरीके से लगा दूँगी। दूसरा लेयर भी लगा दिया और इसे पाँच मिनट के लिए फ्रिज में छोड़ दिया था। अब मैं इसमें आधा लड्डू तोड़कर इसे फिल कर दूँगी। लड्डू को अच्छी तरीके से इस तरीके से तोड़कर इसमें सेट कर देना है। अब मैं बचे हुए चॉकलेट को इसके ऊपर इस तरीके से डाल दूँगी और इसे पूरी तरीके से कवर कर दूँगी। हो गया ना स्पेशल फीलिंग के साथ ये भी चॉकलेट तैयार। 10 मिनट के लिए इसे फ्रिज में सेट होने के लिए छोड़ दूँगी ताकि ये पूरी तरीके से सेट हो जाए। चॉकलेट सेट हो चुका है, अब मैं इसे निकाल लूँगी। आप देख सकते हैं होममेड कलर से ये कितना खूबसूरत कलर आया है इसका। अब मैं अपनी फ्रेंड के चैनल का नाम इसके ऊपर लिखूँगी क्योंकि चैनल के नाम में उनका भी नाम है और उनका बर्थडे है, तो मैंने सोचा कि नाम ही सिर्फ क्यों लिखें, कुछ अलग करते हैं ताकि उनको भी अच्छा लगे और मुझे भी खुशी हो। उनके चैनल का नाम serve with style by Sadhana है। अगर आपको इस तरीके से नाम लिखा हुआ पसंद है तो आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं, मैंने इसकी वीडियो डाली है वहाँ पे।
नाम को भी मैंने सेट कर लिया और साथ ही मैंने यहाँ पे बीच में हार्ट भी रख दिया है, जो मैंने बनाया था लड्डू से फिल करके। केक तो बन चुका है, अब मैं अपनी फ्रेंड को सरप्राइज़ देने वाली हूँ और वीडियो कॉल पे उन्हें कॉल करूँगी और आप भी देखें क्या है उनका रिएक्शन।
हेलो मैम, कैसी हैं?
हाय Shweta, कैसी हो?
ठीक हूँ मैम, हैप्पी बर्थडे।
Oh thank you so much.
देखिए मैम, आपके लिए मैंने केक बनाया है।
Oh my God, इतना सुंदर केक, नाम भी लिखा है चैनल का। अरे वाह, सभी स्टाइल बाय साधना, सो स्वीट। मेरी बेस्ट फ्रेंड काटती है मेरा cake. वाह, so sweet. Thank you so much, love you Shweta.